सब्सक्राइब कोचिंग खत्म होने के बाद अपने दोस्त हेमन जीत के साथ मार्केट जाती है लेकिन वो कभी लोट कर नहीं आती परिवारों को लगता है कि दोनों ने शादी कर ली लेकिन आज करीब 20 दिन बाद भी दोनों बच्चे घर नहीं लोटे हेमन जीत के पिता ने हमें बताया मा को बोला एक फुटबोल में देखने के लिए जा रहा हूं बोलके चला गया अराउंड आइट लोग मौनिंग फिर उसके बाद तू अकलों में लड़की लोग का माबब आखर वो दोनों चला गया बोला है ना कोई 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 कुमने का कुछ भी हो सकता है इसलिए उसी समय में मेरा मान ने तेलीफोन रिंग किया उसी समय में और अलरी ही स्विश ओपन उनकों बोलाए फोन इसलिए कंट्यक नहीं मिलता उसी दिन में उसका बाद में लगकी लोग का माबब पी तिन बार आता है वो बुला ओ लगकी को देख अशा बुलाया ना इसलिए ओद में अशी समय में नेक्स डूलाइम एक शक्षयोद में में दिन ओख दो इसलिए नेक्स स्विश के गश्पन में रिपोलिस में आए थाए में अशी बुलाइम मीन देनि प्लीस में आता प्रवक दृभ Л larva मेंज अचर्वाब पापार ना में वीय तो इसलिए ह हम दोनों लगकी का महबाप और हमारा महबाप इथाय में चला गया और अल्रेदी इंफार्ट पुलिस्टेशिंग आयो ने इथाय को बात किया पहले और हम इथाय जाकर मिलता है और उनने बोला उसी जगह में वह लगका लगकी आने का कोई इविदेंस नहीं है इसलिए हम व अपर थ्री देश्ट लेटर अपर्सिमेटली थैंसेट उप डि मैशन रियिक्तिवेटबी फिर चलो होता है अफ तर चेंज इंजिंग अफ रिप्लेश वर रिप्लेश वर दुसरा सींगाट है उसका बान में पुलिस को हम आदमी पकरने के लिए हम कोशिश के लिए लेकि क्योंकि वह कुकी के जागा बला है, actually, the area is Naga area. It is around 10 km लगबक दूर है, और मैं रोज़ से इफल्च वर संपूर रोच रोच है. इसलिए ऐसा ऐसा पुरूशने कर रहा है, हम अभी तक मेना पैसा बेता और बेता का दोर से प्रेंट भी नहीं आता है टर इसलिए हम बहुत है, हम बहुत दूप है, आप सेप्टिकिंट एइसपना। एंवानली वुष्ट्रम स्वीक पर शर्ण करें नहीं नामिए भी रखरमा नहीं सुनुपर. बीजनपुर मुष्ट्रम से फिर भी दुसरे जगा कापु मेना इसी रस्ता में अचैसा का बहुत है रास्ता में नहीं से जा सकता है, से पता चलता है कि दोनों बच्चे बाइक से साथ गए थे लिंठोइंग गंभी के पिता गुलाजीत सिंग ने बताया कि उन्होंने उसी दिन एफायार भी डर्ज कराई थी वहीं इम्मुन गोबी सिंग एफायार दर्ज कराने में थोड़ा लेट हो गए थे छे जुलाइक को दोनों बच्चे गायब होए थे आज 28 तारीक है बच्चों का कोई पता नहीं है मेरी बेटी अपने से ज़्यादा दूसरों के बारे में सोचा करती थी मुझे नहीं पता कि अभी वो किस हाल में होगी वो मेडिकल की तयारी कर रही थी और वो डॉक्टर बनना चाहती थी परिवार का रोप है कि पुलीस को बच्चों की आखरी लोकेशन पता है लेकिन पुलीस वहाँ जाने से डरती है और कहती है कि वो कोकी बहुल इलाका है और वहाँ जाने से खत्रा है हमने पुलीस का वर्जन भी जानने की कोशिश की लेकिन फिलाल हमें कोई जवाब नहीं मिला है दवायर ने अपनी इंवेस्टिकेशन में पाया कि हेमन जीट सिंग के फोन में एटल का सिम कार्ड डाला गया और वो सिम कार्ड चूरा चानपुर में रजिस्टर्ड है आज टारीख है 25 जुलाई रात के करीब 11 बज़े हैं पूरे हिंदुस्तान में जब हम लोग आराम से सुकून से सो रहे हैं उस वक्त यहां पर मनिपुर के कई परिवारों की मीन उर चुकी है अभी इस वक्त मैं एक परिवार से नहीं दो परिवार से मिलकर आ रहा हूँ जिसमें एक लड़का गायब है दूसरी तरफ एक 17 साल की लड़की गायब है पुलीस केती है कि उनकी आखरी लोकेशन कुकी समुदाय की इलाके की आई है और वहाँ जाना पुलीस के लिए मुम्किन नहीं है पुलीस उसके पीछी कारण देती है कि अगर वो वहाँ जाएगी तो दंगधा भड़क जाएगा अब जो वो परिवार है जब वो उसकी पुलीस सुनवाई नहीं करेगी प्रशासन उसकी बात नहीं सुनेगा तो परिवार अपनी शिकायद किस के पास लेकर जाएगा परिवार सरकार से मायूस है तो परिवार जो मांग कर रहे हैं कि हमारे बच्चे अभी भी खुबार वापस हर लोट कर आएंगे तो क्या वो लोट कर आपाते हैं या नहीं कुरी दो जो जो आपको परिवार के और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकान पर क्लिक करें स्वतंत्य पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए रिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाएं और अपनी राशी चुने